अगर आप एक नए पैन कार्ड के लिए अप्लाई किए हैं या फिर आप अपने पैन कार्ड में करेक्शन किए हैं, तो करेक्शन करने के बाद जब आप अपने पैन कार्ड का स्टेटस चेक कर रहे हैं तो स्टेटस चेक कर रहे हैं तो वहां पे आपकी स्क्रीन पे लिख के आ जा रहा है सॉरी नो रिकॉर्ड फाउंड। तो ये समस्या दोस्तों काफ़ी लोगों को आ रही है। तो ये समस्या क्या है और क्यों आ रही है और इसका सोल्यूशन क्या है, ये सारी जानकारी मैं आप लोगों से इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए आपको अपन चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं कि ये समस्या क्यों आ रही है और कैसे ये सही होगा।
तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो यहाँ सबसे पहले मैं आपको अपना स्टेटस चेक करके दिखाता हूँ। तो हम यहाँ पे लिखेंगे पैन कार्ड स्टेटस। उसके बाद ये एन एस डी एल का जो वेबसाइट है इसको ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों सारा डिटेल्स डालने के बाद जब मैं सबमिट पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है सॉरी नो रिकॉर्ड फाउंड। दोस्तों ये दो घंटे पहले ही मैंने पैन कार्ड अप्लाई किया है, जो कि इसका स्टेटस जो है सॉरी नो रिकॉर्ड फाउंड दिखा रहा है। क्योंकि दोस्तों एन एस डी एल पे जो है हमारा डेटा अभी अपलोड नहीं हुआ है। ये डाटा एन एस डी एल पे अपलोड होने में बारह से चौबीस घंटे का समय लगता है। चौबीस घंटे बाद जब मैं इसको चेक करूंगा तो यहाँ पे जो है हमारा सॉरी नो रिकॉर्ड नहीं दिखाएगा, जो हमारा स्टेटस होगा अंडर प्रोसेस में, तो अंडर प्रोसेस यहाँ पे दिखाने लगेगा। कभी कभी दोस्तों ऐसा होता है कि दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, चार दिन हो गया, फिर भी सॉरी नो डाटा रिकॉर्ड दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि मैं आपको यहाँ पे एक नंबर दिखा दे रहा हूँ जो कि एन एस डी एल का टोल फ्री नंबर है। इस नंबर पे आप कॉल करेंगे और बताएंगे कि जो है हमने इतना दिन पहले जो है अपना पैन कार्ड के लिए अप्लाई किया था, अभी तक इसका स्टेटस नो डाटा मतलब सॉरी नो डाटा रिकॉर्ड दिखा रहा है। तो वो आपसे कुछ बेसिक सवाल करेगा, जैसे कि आपका नाम पूछेगा, डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, पिन कोड भी पूछ सकता है। उसके बाद वेरिफिकेशन कर लेगा कि ये कोई फ्रॉड कॉल नहीं है। तो वो आपको एक कंसाइनमेंट नंबर देगा, उस कंसाइनमेंट नंबर से आप अपने पैन कार्ड का स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने कॉल किया था और कॉल करने के बाद मैं कंसाइनमेंट नंबर ले लिया हूं। अब मैं आगे बताता हूं आपको कि कैसे आप अपने पैन कार्ड का स्टेटस ट्रैक करेंगे। उसके लिए आपको अपना गूगल खोल लेना है और गूगल पे आपको सर्च करना है स्पीड पोस्ट ट्रैक। तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ स्पीड पोस्ट ट्रैक। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ट्रैक कंसाइनमेंट का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने ये पेज खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों जो आपको कंसाइनमेंट नंबर मिला है वो आप यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे एट प्लस जीरो यहाँ पे एट लिखेंगे। अगर एट प्लस वन होता तो यहाँ पे नाइन लिखते हैं। तो जो भी होगा होगा आपको सॉल्व करके यहाँ पे टाइप कर देना है। सबसे पहले हम अपना कंसाइनमेंट नंबर डालते हैं और कंसाइनमेंट नंबर डालने के बाद हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आएगा एट और हम सर्च पे क्लिक कर देंगे।
तो यहाँ पे दोस्तों हमारे पैन कार्ड का जो स्टेटस है वो ट्रैक हो चुका है। कब तक हमारे एड्रेस पर आएगा यहाँ पे सारा डिटेल्स यहाँ पे आप देखने को मिल जाएगा कि कब हमारा पैन कार्ड बना था, कहाँ तक आ चुका है और कब तक हमारे घर पे आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।